दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Education Tak पर। दोस्तों कल से आप सभी का इंटरमीडिएट का परीक्षा शुरू होने जा रहा है, यानी कि 2023 का इंटरमीडिएट का परीक्षा शुरू होने जा रहा है एक फरवरी से, और कल है आपका मैथमेटिक विषय का आपका एग्जामिनेशन। ऐसे में दोस्तों बहुत सारे छात्र जो कि घबराए हुए हैं, टेंशन में है कि कल एग्जाम में जाएंगे तो कैसा क्वेश्चन आपको सामने आपको यानी कि क्वेश्चन मिलने वाला है। ऐसे में दोस्तों हम सभी आपके लिए लेकर आ चुके हैं इंटरमीडिएट परीक्षा 2023 का जो वायरल ऑब्जेक्टिव प्रश्न पत्र है उसका पीडीएफ। इस पीडीएफ में दोस्तों आपको जो कि कल एग्जाम में जो क्वेश्चन पूछे जाएंगे इसमें से जो कि आपको सभी का सभी क्वेश्चन टकराने वाले हैं, यानी कि सभी क्वेश्चन आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एक या दो क्वेश्चन इधर उधर हो सकता है, बाकी का क्वेश्चन आपको जो कि यहाँ पे आपको टकराने वाला है कल के एग्जाम के लिए। जो भी आपका समय था वो समय अब खत्म हो चुका है, बिल्कुल भी आपके पास समय नहीं बचा हुआ है। तो आपसे रिक्वेस्ट करेंगे कि आप लोग सेंटर में जाते जाते इस वीडियो को जरूर से देख लीजिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट ये वीडियो है आप सभी के लिए। जो आपका मैथमेटिक्स विषय का कल का एग्जाम होने वाला है उसके लिए आपको हम लेकर आ चुके हैं, जो कि वीवीआई वायरल ऑब्जेक्टिव प्रश्न पत्र है ये। अब दोस्तों आपको क्या करना है कि आपको आर या पार करना है, यानी कि आपको जितने भी क्वेश्चन इस वीडियो में हम बताने जा रहे हैं सभी को माइंड में आपको है जो कि यहाँ पे आपको रट लेना है, और यही क्वेश्चन आपको जो कि आने वाले हैं, यानी कि सभी क्वेश्चन को आपको जैसे मैं बताऊंगा वही क्वेश्चन आपको आने वाले हैं। और आपको जो कि यहाँ पे जो कि आप लोग आंसर को फटाफट याद कर लीजिएगा, क्वेश्चन को हम पढ़ते जाएंगे, आंसर को बताते जाएंगे, तो आप लोग ध्यान से वीडियो को देखिएगा। आपका समय अब खत्म हो चुका है, बिल्कुल भी समय नहीं बचा हुआ है, मात्र आप समझ लीजिए कि आपको 10 घंटों का समय बचा हुआ है। तो ये वीडियो को काफ़ी इंपॉर्टेंट है वीडियो, इस वीडियो को अपने दोस्तों के पास में शेयर कर दीजिएगा। और वीडियो मेहनत बहुत लगता है वीडियो बनाने में आप सभी के लिए, तो आप लोगों को लाइक कर देना है, लाइक आपका करना ही हमारे मेहनत का फल होता है। तो इस वीडियो को लाइक जरूर से कर दीजिएगा और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करने से क्या होगा कि दोस्तों और भी सब्जेक्ट का मैं वीडियो लाऊंगा इस तरह का, जो कि viral objective VVI objective question रहेगा, जो कि आपको एग्जाम में 110% लड़ने वाला क्वेश्चन रहेगा, तो आपको जो कि उसका वीडियो अपलोड करेंगे तो उसका नोटिफिकेशन मिल जाएगा। यही आपका फायदा रहेगा सब्सक्राइब करने का। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और आपको ज़्यादा देर न करते हुए आपको हम सीधे लेकर चलते हैं आपका जो पहला क्वेश्चन है उस पर। तो फटाफट वीडियो को शेयर कर दीजिए और आप लोग जो कि यहाँ पे क्वेश्चन को देखते जाइएगा, याद करते जाइएगा। और लाइव आपका क्वेश्चन जो चल रहा है उसमें आपका जो कि यहाँ पे क्वेश्चन, आपका क्वेश्चन का आंसर याद है तो आप लोग आंसर को आप लोग जो कमेंट बॉक्स है उसमें बताते चलिएगा। तो दोस्तों सबसे पहले आपको तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर देख लीजिए वस्तुनिष्ठ प्रश्न दिया गया है। प्रश्न संख्या एक से सौ तक के प्रश्न के साथ चार विकल्प दिए गए हैं, जिनमें से एक ही है, यानी कि जिनमें से एक सही है।
किन्हीं 50 प्रश्नों के उत्तर दे, अपने द्वारा चुने गए सभी विकल्पों को एमआर सीट पर चिन्हित करें। यानी कि जो भी आपका यहाँ पे 100 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जो दिए गए हैं, इसमें से आपको 50 ऑब्जेक्टिव का ही आंसर देना है और वो भी आंसर देना है आपको ओएमआर सीट पर। ओएमआर सीट पर आपको बता दिए कि किस तरह से आपको जो कि आपको आंसर देना है, तो आपको उसमें किसी प्रकार का गलती नहीं करना है। सुबह के वीडियो में मैंने आपको बता दिया था कि ओएमआर सीट को कैसे भरना है, तो अगर आपने अभी तक उस वीडियो को नहीं देखे हैं तो आई बटन में लिंक होगा या तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी लिंक होगा, उस वीडियो को जरूर से देख लीजिएगा कैसे ओएमआर सीट को भरा जाता है बिना किसी गलती के, ताकि आपको किसी भी प्रकार का एग्जामिनेशन में प्रॉब्लम ना हो, रिजल्ट में आपको किसी भी प्रकार का आपका रिजल्ट पेंडिंग ना हो। तो इस वीडियो को पूरा देख लीजिएगा ध्यान से। चलिए फटाफट इसको इस वीडियो को देख लेते हैं। यहाँ पे सबसे पहला क्वेश्चन आपके सामने है। देखिए सबसे पहला क्वेश्चन आपके सामने इस तरह से है आपका यहाँ की डी बटा डी एक्स, ई का मान है आपका थ्री एक्स, ई के पावर थ्री एक्स बराबर क्या होगा। तो ये पहला क्वेश्चन आपका पूछा गया, इसका आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा आपका राइट आंसर, थ्री ई के पावर थ्री एक्स हो जाएगा आपका right answer option number C. देखिए आपके पास टाइम का यहाँ पे बहुत ही कम बचा हुआ है, इसलिए हम आपको क्वेश्चन और आंसर बताते चलते हैं। आप लोग माइंड में सेट कर लीजिए कि यही क्वेश्चन है जो कि आपको आने वाला है, और ये आपको क्वेश्चन जो कि आपको लड़ने वाला सभी क्वेश्चन, जितने भी क्वेश्चन आपको हम बता रहे हैं सभी क्वेश्चन जो कि टकराने वाला है कल एग्जाम में, सारा का सारा क्वेश्चन जो कि आपको लड़ने वाला है वीवीआई मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। दो नंबर क्वेश्चन को देख लेते हैं। दो नंबर क्वेश्चन आपका पूछा गया है, देखिए डी बटा डी एक्स, उसके बाद है साइन बट साइन एक्स बटे टू बराबर क्या होगा। तो दो नंबर का आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो दो नंबर का आपका राइट आंसर हो जाएगा ये आपका देखिए ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, वन बटे टू कॉस एक्स बटे टू, ये आपका राइट आंसर हो जाएगा दो नंबर का। तीन नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। तीन नंबर क्वेश्चन आपका है, तीन नंबर क्वेश्चन पूछा गया डी बटा D x cos three x का मान ए, बराबर क्या होगा। तो तीन नंबर का आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि minus three sine x sine three x हो जाएगा, ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपका चार नंबर, चार नंबर क्वेश्चन है डी बटा d x tan two x बराबर क्या होगा। फोर नंबर क्वेश्चन है, इसका राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, two sec square two x हो जाएगा, ये आपका सही उत्तर हो जाएगा। दोस्तों अगला क्वेश्चन है आपका पांच नंबर, पांच नंबर क्वेश्चन पूछा गया है कि डी बटा डी एक्स, उसके बाद है आपका टू एक्स के पावर थ्री बराबर क्या होगा। तो टू आपका यहाँ पे पांच नंबर का आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए, यानी कि सिक्स एक्स स्क्वायर हो जाएगा, ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपका सिक्स नंबर है, सिक्स नंबर क्वेश्चन है डी बटा डी एक्स लॉग एक्स का पावर थ्री बराबर क्या होगा। तो सिक्स नंबर का आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि थ्री बटा एक्स हो जाएगा। तो आप लोग है जो कि वीडियो को लाइक अभी तक नहीं किया तो वीडियो को फटाफट लाइक कर दीजिए। काफ़ी मेहनत से दोस्तों आप सभी के लिए हम इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए लेकर आते हैं, जो कि आपको एग्जाम में र-, जो लड़ने वाला है, टकराने वाला है, वही क्वेश्चन हम आपके लिए इस वीडियो में लेकर आए हैं। तो वीडियो को लाइक करने में कंजूसी मत कीजिएगा। वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो लाइक करके शेयर कर दीजिएगा दबा के अपने सभी दोस्तों के पास में से, अपने जितने भी आपके दोस्त हैं जो आपके एग्जाम देने वाले हैं उनके पास ये वीडियो शेयर कर दीजिएगा। और लगले आप लोग चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि और भी सब्जेक्ट का इसी तरह का वीडियो हम आपके सामने जब भी चैनल पर अपलोड करें तो आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाएगा और आप वीडियो को देख लीजिएगा। और आप लोग इस बार जल्द ज़्यादा से ज़्यादा नंबर आप लोग लाइएगा, ठीक है। सात नंबर क्वेश्चन को देख लेते हैं। सात नंबर क्वेश्चन आपका डी बटा डी थीटा, उसके बाद साइन के पावर थ्री क्यू, यानी कि आपका सात का यहाँ पर बराबर पूछ रहा है तो सात का आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर सात का हो जाएगा सी, यानी कि three sine square theta cos theta, ये आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन है आपका आठ नंबर, आठ नंबर क्वेश्चन है डी बराबर डी बट्टा डी, उसके बाद है आपका कॉस स्क्वायर ए, तो आपका क्या हो जाएगा आठ नंबर का आपका यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। देखिए माइनस साइन टू ए हो जाएगा आपका राइट आंसर। अगला क्वेश्चन है नाइन ए नाइन नौ नंबर डी बटा D x two tan square x बराबर क्या होगा, तो आपका नाइन नंबर का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, four tan x sec square x हो जाएगा। दस नंबर क्वेश्चन इस तरह से आपका पूछा गया है तो दस का आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा। देखिए इस तरह का क्वेश्चन आपको सुबह का वीडियो मैंने भी जो बताया था उसमें भी आपको पहले का वीडियो में उसमें भी इस, ऐसा क्वेश्चन है जो कि यहाँ पर बार बार पूछा गया था, तो दस का आपका राइट आंसर हो जाएगा आपका यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपका ग्यारह नंबर, ग्यारह नंबर भी देखिए इसी तरह का क्वेश्चन पूछा गया है, ग्यारह का आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर आपका ये हो जाएगा, यानी कि ए, ऑप्शन नंबर ए ग्यारह नंबर का। अगला क्वेश्चन बारह नंबर है, बारह नंबर का आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। चलिए तेरह नंबर क्वेश्चन है, तेरह नंबर भी इसी तरह का क्वेश्चन पूछा गया है, तेरह का आपका राइट आंसर सी हो जाएगा, के प्लस साइन फाइव एक्स बटे फाइव, ये आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा राइट। अगला क्वेश्चन चौदह नंबर भी उसी तरह का क्वेश्चन पूछा गया है, चौदह नंबर देखिए क्वेश्चन है आपका इस तरह का, चौदह नंबर का आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो चौदह का आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। आप लोग है जो कि माइंड में सेट कर लीजिए सभी क्वेश्चन को, बस आपके पास समय आप बिल्कुल भी नहीं बचा हुआ है, कल आपका एग्जाम है और आप लोग है जो कि यहाँ पे इसे याद कर लीजिए। ये सब क्वेश्चन आएगा भना भन आप लोग है जो कि हमारे सीट पर रंग दीजिएगा। पंद्रह नंबर क्वेश्चन है आपका, देखिए पंद्रह नंबर क्वेश्चन आपका इस तरह का है, तो पंद्रह का आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, पंद्रह का ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, आठ बटे तीन हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपका सोलह नंबर, सोलह का क्वेश्चन का आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा आपका, देखिए ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ये आपका राइट आंसर है।
उसके बाद अठारह नंबर क्वेश्चन है, अठारह नंबर भी देखिए उस तरह का क्वेश्चन पूछा गया है, तो आपका ए हो जाएगा, ऑप्शन ए, यानी कि एक हो जाएगा। उन्नीस नंबर का आपका क्वेश्चन हो, देखिए क्वेश्चन पूछा गया है, ये भी उसी टाइप से क्वेश्चन पूछा गया है, तो उन्नीस का आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, यानी कि दो हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपका बीस नंबर, बीस नंबर का आपका देखिए बीस नंबर भी उसी टाइप से पूछा गया है, बीस का आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है दोस्तों इक्कीस नंबर, इक्कीस नंबर का आपका सही उत्तर क्या हो जाएगा, तो इक्कीस का आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर जीरो, ठीक है। बाईस नंबर अगला क्वेश्चन है, तो बाईस का आपका क्वेश्चन देखिए इस तरह का आपका दिया गया है, तो बाईस का आप लोग इसका राइट आंसर क्या होगा, आप लोग कमेंट में भी फटाफट आप लोग आंसर देने की कोशिश कीजिएगा। तो देखिए बाईस का हम यहाँ पे आंसर बता देते हैं, बाईस का आपका हो जाएगा ए हो जाएगा, यानी कि जीरो हो जाएगा। चलिए तेईस नंबर क्वेश्चन, तेईस नंबर क्वेश्चन आप लोग बताइए आंसर इसका फटाफट क्या होगा। तेईस का ऐसे हम बताते हैं, देखिए तेईस का आपका सही उत्तर क्या हो जाएगा, तो ये ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपका चौबीस नंबर, चौबीस नंबर भी देखिए उसी टाइप से क्वेश्चन पूछा गया है, तो चौबीस का आपका सही उत्तर क्या हो जाएगा, चौबीस का आपका ऑप्शन नंबर ये बी हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन पच्चीस नंबर है, पच्चीस नंबर भी उसी टाइप से क्वेश्चन पूछा गया, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर चार हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है छब्बीस नंबर, देखिए छब्बीस नंबर भी उसी तरह से आपका पूछा गया क्वेश्चन, छब्बीस का आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो छब्बीस का आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ये सी हो जाएगा। देखिए ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। सत्ताईस नंबर भी उसी टाइप से क्वेश्चन है, तो सत्ताईस का आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, यहाँ पे ten minus x, ten minus one three x plus के। देखिए जितने भी क्वेश्चन हम आपको बता रहे हैं सभी वायरल क्वेश्चन है, यानी कि जो भी आपका कल एग्जाम होने वाला है उसमें सभी लड़ने वाले क्वेश्चन है, ये सभी क्वेश्चन लड़ने वाला है, तो आप लोग ध्यान से इसे याद कर लीजिएगा जो भी मैं आपको बता रहा हूँ। देखिए अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन पूछा गया है, अट्ठाईस नंबर का आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो टेन एक्स प्लस के हो जाएगा right answer, option number C हो जाएगा, option number C. Next question आपका हो गया, यहाँ पे अट्ठाईस हो गया। अब उनतीस क्वेश्चन, उनतीसवां नंबर क्वेश्चन है, उनतीस नंबर देखिए क्वेश्चन पूछा गया इस तरह से उसी टाइप का क्वेश्चन है, उनतीस का सी हो जाएगा, फोर एक्स प्लस के हो जाएगा। तीस नंबर क्वेश्चन है आपका डी बटा डी एक्स, उसके बाद टू एक्स, टू के मान एक्स है, टू के पावर एक्स, तो तीस का आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ये सी हो जाएगा, टू के पावर एक्स लॉग टू हो जाएगा। इकतीस नंबर है आप, आपका क्वेश्चन अगला, अवकरण अवकल समीकरण x d x plus y d y बराबर जीरो का हल है। इकतीस नंबर ये क्वेश्चन पूछा गया तो इसका आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो इकतीस का आपका सही उत्तर हो जाएगा option number B. Next question है आपका बत्तीस नंबर, बत्तीस नंबर देखिए क्वेश्चन पूछा गया है, इसी उसी टाइप से है, तो भाई बत्तीस नंबर को ये ये क्वेश्चन आप लोग देखिएगा, ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा क्वेश्चन इस टाइप से पूछा गया है, तो आपको जो कि बहुत ज़्यादा आपको चांस रहेगा इसी टाइप का क्वेश्चन आने का। तो बत्तीस नंबर का आपका क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ये बी हो जाएगा आपको, ये राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका तैंतीस नंबर। तैंतीस नंबर भी देखिए उसी टाइप से क्वेश्चन है आपका, तो तैंतीस का आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो तैंतीस का आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। ये सभी में से आपको जो कि ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन है जो कि कल एग्जाम में आएगा, जो मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। अगला क्वेश्चन है आपका चौंतीस नंबर। देखिए चौंतीस नंबर इस तरह का क्वेश्चन इस टाइप से पूछा गया है, तो चौंतीस का आपका क्या हो जाएगा, तो डी हो जाएगा, ये आपका राइट आंसर। पैंतीस नंबर क्या है, पैंतीस नंबर का आपका आंसर हो जाएगा option number A. Next question है आपका छत्तीस नंबर। देखिए छत्तीस नंबर भी उसी टाइप से क्वेश्चन पूछा गया है। छत्तीस का आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो छत्तीस का आप लोग यहाँ पर बताइएगा क्या आंसर होगा। तो ऐसे यहाँ पर आपको बता देते, देखिए ये आपका छत्तीस का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका सैंतीस। सैंतीस भी उसी टाइप से क्वेश्चन है। सैंतीस का आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो पाँच हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपका अड़तीस नंबर। अड़तीस नंबर देखिए उसी टाइप से क्वेश्चन पूछा गया है। आप लोग आंसर भी देने की कोशिश कीजिएगा, लाइव में जब चल रहा है आपका प्रीमियम वीडियो चल रहा है तो इसमें आपको आंसर देने की कोशिश कीजिएगा। अड़तीस का आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नेक्स्ट है उनचालीस नंबर। उनचालीस का आपका क्या हो जाएगा, तो डी हो जाएगा। चार अंडर रूट टू बटे थ्री, ये आपका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है आपका चालीस नंबर। देखिए चालीस नंबर क्वेश्चन पूछा गया है, यदि ए बराबर two i plus two j minus five k तथा बी बराबर two i plus j plus three k तो ए और प्लस बी का मान है। चालीस नंबर ये क्वेश्चन पूछा गया है, तो चालीस का ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, अंडर रूट उनतीस, ये हो गया चालीस नंबर। अगला क्वेश्चन है इकतालीस, सदिश two i minus three j की दिशा में इकाई सदिश है। इकतालीस नंबर ये क्वेश्चन पूछा गया है। इकतालीस का आप लोग बताइएगा आंसर इसका क्या होगा। आप लोगों को हम छोड़ देते हैं इकतालीस नंबर, कोई कोई क्वेश्चन है जो कि आपको हम छोड़ देते हैं, उसका आंसर आप लोग बताइएगा। बयालीस नंबर क्वेश्चन है, बयालीस नंबर आपका है जो कि एक अवकल समीकरण डी वाई बटा डी एक्स प्लस वाई बराबर टू का व्यापक हल है। बयालीस नंबर ये क्वेश्चन पूछा गया, बयालीस नंबर का आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो बयालीस का आपका सही उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी, ये सही उत्तर हो जाएगा बयालीस का। नेक्स्ट है तैंतालीस नंबर, अवकल समीकरण डी वाई बटा d x minus three y बराबर कॉस एक्स का समाकलन गुणक है। तैंतालीस नंबर का क्वेश्चन आपका इस तरह का पूछा गया है, इनमें से आपको एक आंसर बताना है, यानी कि आपका चार ऑप्शन में से एक ऑप्शन बताना है। देखिए यहाँ पे और ए दिया गया है, बी दिया गया है, सी दिया गया है, डी में आपका है जो कि इनमें से कोई नहीं, को, कौन होगा आंसर, तो तैंतालीस नंबर का आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। चौवालीस नंबर है, चौवालीस नंबर भी क्वेश्चन देखिए इस तरह से पूछा गया, सेवन आई गुने टू के बराबर क्या होगा, तो चौवालीस का आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो चौवालीस का आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ये आपका जीरो हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है मूल बिंदु से तल, देखिए three x minus two y plus four z बराबर सात की दूरी है। पैंतालीस नंबर ये क्वेश्चन पूछा गया, पैंतालीस का आपका क्या हो जाएगा, सात बटे अंडर रूट उनतीस हो जाएगा, ये आपका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका छियालीस नंबर, तलो x minus y plus z बराबर सत्रह है, two x plus four y plus three z बराबर तीन के बीच का कोण है, तो तीन के बीच के कोण यहाँ पर बताना है। छियालीस नंबर ये क्वेश्चन पूछा गया, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ये आपका सही उत्तर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपका सैंतालीस नंबर, देखिए सैंतालीस नंबर है तीन माइनस टू आठ द्विक अनुपात वाले रेखा के द्विक को ज्याय है। सैंतालीस नंबर ये क्वेश्चन पूछा गया, सैंतालीस का आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो सैंतालीस का आपका right answer option number C हो जाएगा, ये आपका सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन अड़तालीस नंबर, अड़तालीस नंबर भी देखिए इस टाइप से क्वेश्चन पूछा गया, five i j plus two k, उसके बाद है two i plus two j minus four k बराबर क्या होगा, अड़तालीस नंबर क्वेश्चन, तो अड़तालीस का आपका राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो आपका यहाँ पे हो जाएगा छः। अगला क्वेश्चन है उनचास नंबर, देखिए उनचास नंबर तो क्वेश्चन नहीं है, पचास नंबर है। पचास नंबर क्वेश्चन का आपका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, तो पचास नंबर का आपका ऑप्शन नंबर ए ग्यारह हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी ग्यारह हो जाएगा। तो दोस्तों ये रहा आपका पचास ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जो कि कल आपके एग्जाम में most important VVI objective question है, जो कि आने वाले आपका टकराने वाले क्वेश्चन है। ये सभी क्वेश्चन है जो कि आपको वीवीआई है, आ सकता है कल एग्जाम में। तो उम्मीद है ये वीडियो पूरा देखे होंगे। उम्मीद वीडियो को पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।